हेलो स्किल कोजी मेंबर आज के इस वीडियो में आप लोग सिखने वाले हो मेगा कॉंटेस्ट किस तरीके से आप क्रैक कर सकते हो देखो easy है उत्रा भी ज़्यादा complex नहीं है बट आप सारी चीज़े नहीं सिखोगे नहीं समझ पाओगे तो बहुत ही ज़्यादा आपको complex लगेगी देखो यार कहीं नहीं यहाँ पर सारी चीज़े जो mega contest में होती है 99% जो है आपका luck का साथ होना जरूरी है अगर आपका luck आपके साथ नहीं है तो फिर आप जीत नहीं पाते हो mega contest बट 1% जहां इसकी लगती है जहां बात analysis की होती है जहां बात states की होती है उसके उपर ही बात करने वाले हैं वो 1% का भी use करके आप अच्छा कासा margin से या अच्छा कासा push दे सकते हो mega contest में तो वीडियो को बारी की से देखना लाज तक देखना एक मिनट भी skip मत करना पूरा का पूरा जो chapter आपके लिए है हर एक चीज मैंने छोटी से लेकर बड़ी चीज आपको बताई है कि यूटूब पे किस तरीके से आपको जो है भाई आपको गलत चीज बताई जाती है कही ना कही और इस चीज को फॉलो करके आप जो है अच्छा कासा पैसा अपना जो है लॉस कर देते हो फिर बाद में सो सोचोगे कि तुम्हारे भाई ने एक करोर रुपए जीत लिए तो वैसा मौका मुझे भी अभी तक नहीं मिला है अगर फ्यूचर में ऐसा कभी होता है कि तुम्हारा भाई अगर एक करोर रुपए या उससे जादा या उससे कम एक हैवी अमांट वीन करता है तो आप है दो कैसे आपको मिजगाइड किया जाता है यूटूब पर पहले मैं आपको बताता हूं लोग आके बाजन बाजी करते हैं जो यहां से selection rate के उपर ठीक है क्या बात करेंगे वो selection rate के उपर अब selection rate के उपर बात करते हैं आके बोलेंगे कि भाई जिसका percentage 4 हो परसेंट हो 5 परसेंट हो 10 परसेंट हो 15 परसेंट हो 20 से नीचे 20 से नीचे के percentage वाले player को आपको रखने है और आप जो है grand league जीत जाओगे मतलब या तो भाई आप पागल हो या तो जो भी लोग ये सारी चीजे बता रहे है वो पागल है कहीं न कहीं ये सारी चीजे जितने भी लोग बोलते हैं कि जो percentage होता है player का selection rate होता है उसके उपर सारी चीजे dependent होती है तो ये सारा सार गलत है तो भाई एक चीज मैं आपको logically बताने वाला हूँ खुदे से समझना खुद का दिमाग का यूज करना अब भाई मान के चलो कि एक match होने वाला है जो match होने वाला है Australia और यहां से India के बीज में तो देखो कि जो middle के खिलने वाले है मान के चलो कि मनीश पांडे आ गया है जो कि squad में आ गया इंडिया कर वो खिलने वाले मिडिल के है ठीक है और रोहित सर्मा जो है तॉप के है तो रोहित हो गए और यहां से जो है मनीश हो गया दो है इनका selection rate 90% है और मैं भी कि ठीक है अब भाई selection rate कम है तो ऐसा मतलब क्या हो जाएगा कि मैंने मनीश पांडे को लिये है selection rate कम है और यह बंदा मुझे grandly win करवा देगा और रोहित सर्मा का 90% है इसको मैंने हटा दिये है तो यह win नहीं करवा पाएगा ऐसा कुछ है ऐसा कुछ नहीं है सारी चीजे जितनी भी चीजे हैं सारी चीजे डिपेंडेंट है performance base को पर कि कौन से खिलारी कैसा performance करके देने वाला है इस चीज का आपको analysis करने है वो बारिक से वो कैसे होती है किस तरीके से आपको analysis करने है और किस तरीके से आप एक analysis expert बन सकते हो सारी चीजे में बताऊंगा वीडियो थोरी लंबी हो सकती है में भी आपको आप वीडियो से बोर हो सकते हो तो आप जो है break लेके वीडियो को देख सकते हो क्योंकि आपको अगर mega contest क्रेक करने है न तो ये वीडियो आपके लिए राम बांग साबित होगा इस बात का ध्यान केगा तो प्रॉपर तरीके से आपको देखने है break ले लो ठीक है कौन सा खिलारी कैसा performance करके देने वाला है इसके उपर ध्यान दोगे न तो कहीं न कहीं अच्छा कासा आपको advantage देखने को मिलेगा mega contest में जो भी बोलते है कि आप जितने भी आप वो percentage इसका कम रहेगा उस खिलारी को लेते हो तो आप जित जाते हो ऐसा कुछ नहीं होता है सिंपल मैं लोजिक बताता हूं इसका क्या advantage होता है कि थोड़े आप अलग दिखने लगते हो कहीना कहीं यह सारी चीजें mega contest में ना काम करके small league में बहुत ज्यादा काम करती है मैं बताता हूं थोड़ा अलग दिखते हो कहने का मतलब कि 15% selection rate है तो 90% सेलेक्शन रेट है रोष सर्मा का रोष सर्मा कहीं ना केकर flop जाता है और मनिश्पांडे अच्छा खेलता है उस कंडिशन में आपको advantage मिलेगा हां कितना 90% का, पतो ही बात करें, अगर रोहिज सर्मा अच्छा खेल जाता है, आपने रोहिज सर्मा को नहीं ले रखा है, मनिश पांडे को ले रखा है, अब रोधिन सर्मा को अच्छा खेलें, अब ले लोगतो कि name अच्छा करा हैं, उस से आपको कोई फर्क नहीं पर एगा, तो कहीना ज craft अच्छा कर पाथें तो ठोरे बहुत मतलब कि माइनर होती है मेजर हैँ कि आप Selection If decision rate को पर काम करनें कि इस खिलारी का selection rate इतना कर क्यार रहे हो उस पह ध्यान नहीं देने फैक्ट है मतलब की जो सच्छा है उसको पर काम करने है इधा उधर के चकर में मत पूशती है सारी चीजे बस वीडियो उठाने है बना देने हैं कुछ लॉजिक नहीं है यह सारी चीजे में बट यहां पर स्किलमोजी एफिजियल चैनल पर आपको लॉजिकली सारी चीजे बत करने होते हैं और किस तरिके से आपको समझने होते हैं और तोर-फोर के छीज़े तुमारा वहाई वहीं तुमको अश्ञें लाखरि jest होगे इतारीके से में कोंटेस्ट में आप अच्छा करो स एक किस तरिके च सारी छीज़े 9 बनाने हैं तो थोड़ी जो possibility है आपकी जहादा हो जाती है बड़ कम टीम बनाते हो तो आपको समगे voz बार्वाला भार्वा में जाता है या यह जो norm एक, दो, तीन, चार, पाज, छे, साथ, हाट, नो, दस, इक यारा, ठीक है, एक यारा खिलारी, ठीक है, भाई, समझ जाओ, एक यारा खिलारी, दोनों तरब से, अब एक फैन कोट देख लो, आप, यहां से भाई, आप जो है, क्रिक बस देख सकते हो, ठीक है, कोई भी यहां से, क्रिकेट, जो है, आप यहां से, क्रिकेट एक्सचेर्ज देख सकते हो, ठीक है, यह सारी चीजे जो है, यह स्कोरिंग साइट है, ठीक है, यहां पर स्कोर बताई जाती है, और कुछ मेंचे इसक और इसमें जो मतलब की अच्छे मैचेज होते हैं वही दिखाई जाते हैं तो आप मान के चलो कि टीम 1 और टीम 2 के बीच में मैच होने बाला है अभी IPL का ही एक्जाम्पल ले लेते हैं ठीक है कि मान के चलो कि CSK कि वर्सिस मुंबई इंडियांस एक बरा मैच ठीक है इन दोनों के बीच में मैच कहला जाना है टीम 1 हो गई CSK टीम 2 हो गई मुंबई इंडियांस अब सारी चीज़ें डिसाइड कैसे करने हैं मेगा कॉंटेस्ट ब्रेक कैसे करने हैं टीम कैसे बनते चले जाएंगे कि अगry में सारे चीज़े संबता है कि देखो यार इधर से हो गए कि यह जो जो इस चार तक हो गए टॉप ऑब ठीक है टीम तो ऐसे एक महरा है कहने का मतलब को मुंबह इंडियास लिए इसान किसान रोहिस सर्मा सुरुकुमार यादव जैसे खिलारी अगर एवेलेबल नहीं होते हैं तो वही मुंबह इंडियास एक जो है बहुत कम्जोड टीम कहलाएगी अगर आज के डेट में मुंबई इडियंस के पास रोहिस सर्मा इसान किशन सुरुकमार यादव उम्राजे से अच्छे खिलारी एविलेबल है तो टीम जब स्ट्रॉंग बनती है जब स्ट्रॉंग खिलारी एविलेबल होते हैं तो सारी चीजे प्लेयर ही करवा तो तीन कंडिशन होती है मैच खेले जाते हैं जो मैच होते हैं वह खेले जाते हैं लिए जातो एक तो इस्ट्रॉंग और कि बीच में मैच जाए जाएगा मैच जैसे अब बीसीयारी ऑर ओंबाइ इंडियास दोनों टीम है फ्रॉंग है या तो यहां से strong और weak के match मैं मतलब weak मतलब कहने हमाद करने का कमजोर के बीच में match केला जाना है ठीक है यहां से weak और meth मैं यह तीन चीज़ें के ऊपर जब आप focus करोगे ना तो एक clue निकल के आएगा आपके अंदर कहने का मतलब कि strong और strong strong weak और weak strong भी बहुत रखते और यहां से कमजोर और कमजोर ठीक है यह तीन चीजे आपको हर एक match में focus करने हैं कहने का मतलब कि आज अगर Mumbai Indians और यहां से CSK के बीच में match है तो कहने का मतलब कि rule number one लगेगा कि दोनों टीमें strong है और strong के बीच में match है अभी का condition मैं बता रहा हूं जो अभी का condition है ठीक है तो condition किस पर depend करगा प्लेयर के उपर अब मैं प्लेयर का नाम नहीं लिख सकता हूं इसलिए मैंने एक दो तीन चार पाच 11 तक count कर दिया है आप अपने हिसाब से प्लेयर बैठा लेना अपने हिसाब से अपने हिसाब से decide करना कि कौन से टीम strong है कौन से टीम weak है कौन से टीम मजबूत है कौन से टीम कमजोर है खुद से आपको decide करने है देखो यार कुछ लोग को बकवास लग रही है बट मैं जितनी पी चीज़े बता रहा हूं ना यह आपके फाइदे के ही है मैं खुद के knowledge से तो यह तीन चीज़ को पर आप काम कर लो कि कौन से टीम कमजोर है कौन से टीम strong है तो वर्चेज देख लेना कोई मान के चलो कि बीच में मैच होना है तो तो देखो यार बोलिंग डिपार्टमेंट भी अच्छी करेगी बेटिंग डिपार्टमेंट भी अच्छी का रहेगी बट इसमें से ही बोलिंग डिपार्टमेंट और बेटिंग डिपार्टमेंट और आल राउंडर डिपार्टमेंट सारे के सारे डिपार्टमेंट अच्छे का रहेगी तो आपको एक चीज हमेशा ध्यान रखने है कि अगर स्ट्रॉंग और स्ट्रॉंग के उपर मैश होता है कहा कि इसका उपरने ही कि कौन करने है इसके लिए मैंने बताये कि फैन कोड है किरिक बज। है जिसमें आप को पिछले मेच का सारी चीजे देख सकते हो तो दो चीजे निकालो आप एक है है तो एक चीज हमेशा इंपॉर्टेंट है ना करने का मतलब कि यह चीज निकालना आप कभी मत भूलना कि यहां से बॉलर वर्सेस बैट्समेन का मतलब कि कि CSK का बॉलर है ठीक है तो इसको वर्सेस करवाना मुंबई का यह से बैटर के साथ ठीक है यह दोनों करवाना कि भाई कौन सा बॉलर कितना बारी विकेट किसका लिया है और कौन सा बॉलर इधर से मुंबई इंडियाज के तरफ से CSK के लिए विकेट लिया है ठीक है, कहने का मतलब कि चलो भाई कुष्टी लड़ते हैं हम और तुम, ठीक है, तो हम और तुम कुष्टी लड़ने वाले हैं, पांच मैच होता है, पांच बारी कुष्टी लड़ते हैं, तुम मुझे पांच मैच से चार बारी हरा देते हैं, ठीक है, तो अब जो छटा मै तो उसमें पॉसिबिलिटी क्या निकल के आ रही है तुम मुझे हरा दोगे यही निकल के आ रही है न सारे लोग बोलने की हरा दोगे और 99% के सेज में यही होगा कि तुम मुझे हरा दोगे एक परसेंट जो कि लग होता है क्रिकेट है अनिशिनताओं का खेले कभी भी कुछ भी हो सकता है वो एक परसेंट में जो कि क्योंकि एक बारी मैंने भी तुमको हराया है तो वो भी पोसिबिलिटी है कि मैं भी तुमको हरा सकता है बट पोसिबिलिटी कितनी है एक परसेंट का पर तुम्हारे जीतने की possibility कितने है 99% का चुकि आपने पांच में से चार बारी मुझे हराए है फाइटिंग में और एक बारी ही मैं आपको हरा पाया सो डेट यही होता है कि आज के टाइम में मैं आज जो मैच खेला गया यहां से लकनो जायंस और डवंग डेली के बीच में भाई सेम चीजे देखने को मिली कि रवी विश्णोई जो था डेविट वाडनर के खिलाप चार मैचेश खेला था ठीक है और चार मैचेश दो बारी आउट करा था और रन कितने बनाए थे उन्होंने यह पाँच रन ही बना पाये थे और बॉल कितने खेले थे या चार की पाच बॉल खेल पाये थे और ऑज एडेट में वही हुआ रवी विश्णोई के बॉल पे डेविट वाडनर आउट हो गया तो पोसिबिलिटी वहां स के तरफ से दीपक चार लोटने वाले हैं ठीक है अब यहां से यादेश पांदे हैं जो भी खिलारी हैं मोहिन अली हैं कोई भी है ठीक है बॉलर इदा से बैट्समेन है रोहिस सर्मा इसान किसन है इधर देख लो आप इदा से सारी चीज़े बुंबरा हो गए ठीक है जो जित आप जो है इसकीपेबल प्लेयर डूंडोगे वहां से निकल के आगी कौन से खिलारी को मुझे छोड़ने हैं और कौन से खिलारी को मुझे पकर के रखने हैं ठीक है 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 एड-to-head record में यह होती है हमेशा से और recently जो खिलारी अच्छा किया है ठीक है मान के चलो कि मैंने 50% पर काम करने मुझे 10-20% समझ रहो 50-50 कुछ नहीं रखने है भाई तोस करवा लेते हैं क्या दिक्कत है 50-50 करना रहेगा तो फिर काम क्यों घरते हैं समझ रहो तो यह सारी जीजिए 50% काम नहीं करने है 90% 10% पर काम करने यह तो भाई 10% जो की यहां से बेटन करवा होगे जो बॉलर और बेक्सपन का उसके उपर 90% एकदम से भरोसा दिखा होगे उस खिलारी के उपर कि भाई आज के डेट में रोहित सर्मा अच्छा करेगा ही करेगा क्योंकि मैंने उसको अपने टीम में लेके रखा है यह होता है confident level इस confident level के साथ अगर आपक के coding ही चलेगी फिर आपको समझ में आएगा कि कितनी चीजे हैं जो आप मिस कर रहे हैं कितनी सारी जानकारी है जो आपको नहीं बताया जा रहा है आपको selection rate के उपर काम करवाए जा रहा है भाई क्या है selection rate कि 10% वाले selection rate खिलारी को हम ले लेते हैं तो हम जीत जाएंगे नही परफॉमेंस देने वाला है वो सारी चीजें निकल के आएगा battle गूगल है आपके हाथ में करवाओ battle जैसे है इधर से खिलने आते हैं रूतुराज इधर से बुम्रा अटेक करवाने आते हैं देखो कि रूतुराज को बुम्रा ने कितने वारी आउट करें यह होगी बात य और यहां से डिया से इस सब्सक्राइन से बुम्रा के साथ जो बीग अटेक करवाने दो खिलारी आएगा तो और इस दो खिलारी आइगे दर में करेंगे तुम चार तक रख लो वर में चार विके Torah कर राओ तो कि इस वंदें ने भाई इस और इस मारा है यह आउट हूआ अगर मारा है तो इधर जो बॉलर रटा के बेटर को रखने है अगर आउट हुआ है तो बेटर को रटा के बॉलर को रखने है इस तरीके से काम करने है इस तरीके से काम करोगे तो बहुत आगे जाओगे तो नहीं तो फिर कुछ नहीं हो सकता हमारा रेंक अच्छा का साथ तुम अच्छा करने का कोजिस करो, अच्छा करते जाओगे ना तो एक दिन आपके साथ बहुत अच्छा हो जाएगा, फिर फिल कर पाओगे उस चीज को, ठीक है, तो फिर आपके अंदर से आवा जाएगे, नहीं मैंने मैनात करे हैं, मैंने कुछ सीखे हैं, मैंने अपना प्यार दिया, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, इसी तरीके से प्यार दिखाते रहिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है कुबरा फैंटेसी का, अगर आप ये सारी चीजे नहीं करना चाहते हो, वन प्लेयर फैंटेसी करना चाहते हो, पांच किलारी के नाम होते हैं, एक प्लेयर उठाने, कॉंटेस, जॉइन करने, पैसे आने करने, ये जो है चारे स्टेप में आप पैसे आर्न कर सकते हो, कुबरा फैंटेसी के साथ, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है कुबरा फैंटेसी का, जाओ फटा फट जॉइन करो, अच्छा खास पुस्क में लेगे, आपको इस बाद कर दियाने के, बेस्ट आप लग, टेक केर अपना ख्याल रखे, सिखते रहे, जीते रहे, ये लाइप में आगे बढ़ते रहे,